Welcome to PPT designing master class workshop. आज हम बात करने वाले हैं पीपीटी स्ट्रेटेजी, यानी कि लास्ट टाइम हमने पीपीटी को बनाना, उसमें एनिमेशन करना, ट्रांजिशन करना, एडिट करना, फोटो वीडियो बनाना, उसके अंदर रिकॉर्ड करना, ये सारी चीज़ें के बारे में हमने समझा था। But the main thing is कि ये सारी चीज़ें हमें स्टेप बाय स्टेप कैसे यूज़ करनी है ताकि हम एक अच्छी पीपीटी बना सकते हैं, राइट right? तो इसके लिए आपको उसका फ्लो समझना बहुत ज़रूरी है कि इस किस तरह से हम जाए ताकि हम जो भी हम अप, अपनी ऑडियंस है या तो जिसको भी हम अपना प्रेजेंटेशन दिखा रहे हैं वो उनके ऊपर इम्पेक्ट पड़े, यानी कि वो वो प्रेजेंटेशन में से कुछ लेके जाए। जैसे कि मैं बहुत सारे आ, हमने वर्कशॉप किए हैं स्टूडेंट मास्टरमाइंड में, तो आपने काफ़ी ये स्लाइड्स वगैरह देखी होगी। तो वो हम किस तरह से स्टेप बाय स्टेप स्लाइड्स रखते हैं ताकि आप लोगों को उसमें से बहुत सारी इन्फॉर्मेशन कम टाइम के अंदर आपको मिल सके, विजुअलाइज हो सके और आपको जो टॉपिक है वो डायरेक्टली आप उसके साथ रिलेट कर पाओ with real life case studies, photos, videos, ये सब हम यूज़ करते हैं बिकॉज ऑफ दैट पार्ट. तो ये जो फ्लो है वो फ्लो किस तरह से होता है जिसकी वजह से जो भी हमारी ऑडियंस है, यानी कि जिसको भी हम ये बात समझाना चाहते हैं वो ये चीज़ हमारे टॉपिक को अच्छे से समझ सके। And basically for that particular reason हमें सबसे पहले समझना होगा कि पावर पॉइंट, जो हमने हमारा फर्स्ट सेशन था कि पावर पॉइंट हम कहाँ कहाँ पे यूज़ करते हैं और कहाँ पे हम उसका प्रेजेंटेशन देते हैं। आजकल बहुत सारे लोग पावर पॉइंट का यूज़ कर रहे हैं यूट्यूब पे वीडियो बनाने के लिए, स्कूल में प्रेजेंटेशन हो तब, कॉलेज में प्रेजेंटेशन हो, कंपनी के अंदर प्रेजेंटेशन हो, कहीं पे प्रोडक्ट का डेमोन्स्ट्रेशन देना हो आपको, तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें जहाँ पे आप अपना ये जो स्ट्रेटेजी है ये आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो ये फ्लो किस तरह से आ, हम कंटिन्यू करेंगे, तो सबसे पहला पार्ट आता है प्रेजेंटेशन में कि टॉपिक। आपका जो टॉपिक है वो एकदम स्पेसिफिक होना चाहिए, ऐसा नहीं कि कोई भी कॉमन टॉपिक, ठीक है। तो उसके बारे में हम पहले समझते हैं कि ये टॉपिक होता क्या है और उसको कैसे अच्छे से डिसाइड करते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर जैसे कि तीन बातें, सबसे पहले हेडलाइन, यानी कि आपकी जो टॉपिक है वो टॉपिक ऐसे ही लिखना नहीं है, वो कुछ अट्रैक्टिव हेडलाइन होनी चाहिए जो वो सेशन के बारे में या तो वो जो डेमोन्स्ट्रेशन देना है आपको उसके बारे में एक पर्टिकुलर अंडरस्टैंडिंग सामने वाले के अंदर क्रिएट करें। सपोर्टिव लाइन, एक सपोर्ट सपोर्ट लाइन होनी चाहिए नीचे, ठीक है। जैसे कि मैं आपको कुछ एग्जांपल दिखाऊंगा बाद में।
और होता है आपका कंटेंट लेवल, यानी कि आपका जो कंटेंट लेवल, यानी कि सामने वाला जो ऑडियंस है, आपको जो सुनने वाले लोग हैं, वो कितना डीप में आपके टॉपिक को समझ सकते हैं। अगर कोई आप पीपीटी बना रहे हो कॉलेज लेवल की और आप वहाँ पे फिर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का जैसे टॉपिक प्रेजेंट करोगे तो उतना इम्पेक्ट नहीं करता है, एंड वाइस वर्सा। और आप ट्वेल्थ में हो और कॉलेज का समझाओगे तो अगेन वो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। तो यहाँ पे कोई भी टॉपिक हो वो लेवल डिसाइड करना बहुत ज़रूरी है कि आप किस लेवल तक, किस डीप तक आप टॉपिक को समझाना चाहते हो। जैसे कि यही टॉपिक है PPT strategy, but as a अगर मैं टीचर आपको एज ए स्टूडेंट, यानी कि अगर आप स्टूडेंट हो और मैं एज ए टीचर अगर आपको ये टॉपिक समझाना चाहता हूँ तो मुझे बहुत डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपके लिए ये कॉलेज और स्कूल में आने वाला काम है। बट यही टॉपिक अगर मैं टीचर को बताऊंगा तो इसके अंदर और बहुत सारे टॉपिक आएंगे और ये सेशन और दस सेशन में, दस सेशन में क्रिएट हो सकता है। So that's how this topic is very deep. But यहाँ पे मैं डीप में नहीं जाऊँगा, बट बेसिक इंट्रोडक्शन आपको देगा और कुछ रिसोर्सेज बताऊंगा जिसका यूज़ करके आप थोड़ा कुछ अच्छा एक पीपीटी बना सकते हो। सो, चलिए देखते हैं ये कैसे हो सकता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं हेडलाइन की। तो I would like to share one part over here, ठीक है। So as you can see मैंने एक ऑलरेडी सर्च करके रखा है हेडलाइन जनरेटर टूल। तो बहुत सारे आपको टूल्स मिल जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। So you will find thousands of tools over here. जैसे कि अभी मैंने कुछ सर्च करके रखा है, ठीक है, जैसे कि पीपीटी के बारे में, जैसे कि अगर यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन देता है, मैं मनी के बारे में सर्च करता हूँ और ऐड टॉपिक करता हूँ। वो मैंने जस्ट एक्सपेरिमेंट के लिए पीपीटी सर्च किया था कि क्या आ रहा है, तो इसको मैं कैंसिल करता हूँ। और यहाँ पे अलग अलग ऑप्शन दे रहे हैं, ठीक है। और फिल्टर अगर मुझे करना है कैटेगरी, तो जैसे कि अभी मैं सिलेक्ट करता हूँ मनी, ये टॉपिक को मैंने ऐड किया। So I am getting lots of title headings. अगर आपको समझ में नहीं आ रहा कि कौन सा टाइटल मैं यूज़ करूँ तो आपको डायरेक्टली यहाँ से आओ आपको मिल जाएगा, है ना, बहुत ज़बरदस्त part. So the sick truth of money, how to become a money influencer in three easy steps. See, यहाँ पे और भी बहुत सारी हेडलाइंस है। The sick truth of money, top fifteen online courses to get ahead in money, this will fundamentally change the way you look at money. तो ऐसे बहुत सारे हैं, ठीक है। अगर यहाँ पे नहीं मिलते तो और दो तीन ट्राई करो, देर आर मैनी. जैसे कि यहाँ पे भी मैं मनी के बारे में सर्च करता हूँ, ये है हमारा टाइटल जनरेट करके। ओ माय गॉड, यहाँ पे तो आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, ठीक है। In ten minutes I will give you the truth about money, right. कुछ अट्रैक्शन क्रिएट कर रहा है। Warning, this nine mistake will destroy your money. Oh my god, लोगों के अंदर टेंशन होता है कि ये तो देखना ही पड़ेगा, नहीं तो हमारे मनी के साथ क्या हो जाएगा पता नहीं है। द सीक्रेट टू मनी, जैसे कि हमारा आज का भी है, जैसे कि पीपीटी सीक्रेट, तो ऐसे आपको ऐसे वर्ड एडजेक्टिव वो यूज़ हो करना पड़ता है, ठीक है। Little no ways to money, does money sometimes make you feel stupid, तो ऐसे आई थिंक ओ माय बहुत सारे टॉपिक्स आपको मिल जाएंगे। ये तो हुआ पेज एक पे थ्री हंड्रेड जितने टॉपिक है, वैसे ही पेज टू पेज थ्री पे और भी बहुत सारे टॉपिक्स आपको मिल जाएंगे। तो इस सारे टॉपिक के बारे में आप बात कर सकते हो, आपके यूट्यूब पे ही पूरा एक कोर्स बन जाएगा आपका एक, ठीक है, अगर आप इस तरह से पूरा प्लानिंग करोगे तो। एंड, uh, तो ये हुई बात हमारी हेडलाइन की। ओके, हेडलाइन और सबटाइटल ये दोनों ज़रूरी है, जिसको बोलते हैं सब हेडलाइन, ठीक है। तो यहाँ पे योर मेन कीवर्ड्स है, और वैसे ही आप सब हेडलाइनिंग, हेड में, हेडलाइन में आप ये डाल सकते हो, जैसे कि ऑल अबाउट मनी, और नीचे लिख सकते हो कि five ways of money that can drive your, drive you bankrupt fast. तो इस तरह से कोई भी आपको लग रहा है warning this nine mistake will destroy your money, so about money, all about money करके आप कर सकते हो। जैसे कि हमारा कोर्स था, ठीक है, मैं आपको ये जैसे कि आपको बताता हूँ, हमारी जैसे कि अगर चैनल है तो हमारी चैनल भी आपको वो मिल जाएगा, ठीक है। जैसे कि अभी मैं एक एग्जांपल बता दूँ आपको। So as you can see, बहुत सारे वीडियोस हमने अपलोड किए और यहाँ पे जो अलग-अलग है, ठीक है, जैसे कि five step for self journaling, तो ये हमारा अलग-अलग तरीके से राइटिंग के अंदर एक सब पार्ट था, जैसे कि ऑल अबाउट फ्रीडम, ठीक है, part path to get freedom. तो ये फ्रीडम प्रोसेस ब्लूप्रिंट के अंडर में ये सारी हमारी टैगलाइन है। मेन कोर्स का नाम है हमारा फ्रीडम प्रोसेस ब्लूप्रिंट। तो why knowledge is power, customize what to observe, four stage of observational learning, तो ये सारा हमारा कोर्स का था, आर्ट ऑफ ऑब्जर्वेशन, उसका ये सारे कीवर्ड्स थे, ठीक है। तो सब में देखते हो आप हेडलाइन दिखेगी अच्छे से आपको, जैसे कि self testing secret, check your knowledge, five strategies of note making, Decode any concept, digital learning the future of education. तो इस तरह से आप अलग अलग बहुत सारी जो लाइन है इस तरह की आप वो सर्च कर सकते हो। तो ये सब हेडिंग है मेन और उसके अंडर में सब लाइन भी हो सकती है। ज़रूरी नहीं कि हर टाइम डालना ही है, बट अगर आपको लग रहा है तो वो कर सकते हो। तो ऐसे बहुत सारी हेडलाइंस ऑलरेडी हमने जनरेट किया है, वैसे आप भी कर सकते हो। तो इस तरह से आप कोई भी एक हेडिंग हेडिंग लाइन सिलेक्ट कर लो और उसके हिसाब से आपका क्या करना है, फिर रिसर्च करना है आपके कंटेंट को कि अगर आपका मनी के बारे में, कोई मनी के बारे में आप कुछ बताना चाहते हो, how to plan your money, how to invest your money in a right way, तो ऐसा कोई भी टॉपिक और आप वो बनाना चाहते हो तो सबसे पहले वो टॉपिक के बारे में सबसे पहले आप रिसर्च कीजिए कि ऑलरेडी कितने लोग हैं जो ये सेगमेंट में काम कर रहे हैं, ओके, वो क्या क्या पढ़ा रहे हैं, यानी कि उन वो लोगों की लाइफ में कैसे वैल्यू ऐड कर रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। तो वो आप सीखिए, कीवर्ड्स कौन से यूज़ कर रहे हो बार बार, केस स्टडी हो कोई आपके ध्यान में, ठीक है, वो उन्होंने कोई केस स्टडी शेयर की हो, खुद की शायद स्टोरी शेयर की हो और किस तरह से वो सक्सेस तक पहुँचे उसकी कोई वहाँ पे बात की है। तो वैसे बहुत सारी चीज़ें आप इसमें रिसर्च में कर सकते हो। देन प्रोसेस, मेथड्स, सॉल्यूशन, यानी कि मनी को जिसको प्रॉब्लम इन्वेस्टमेंट करना नहीं आता है तो आप जैसे कि ले सकते हो कि four types of best investment in 2022, maybe five amazing we can say investment opportunity coming up in 2023, government benefits in financial segment. तो ऐसे बहुत सारे टॉपिक्स हैं जो आप यूज़ कर सकते हो एंड uh, उसकी केस स्टडी बनाओ, केस स्टडी के बाद उसकी जो स्टोरी है वो रिसर्च करो, क्योंकि सबसे पहले आपको दिमाग में डालना पड़ेगा। दिमाग में डालने के बाद आपको पता चलेगा कि मुझे क्या करना है। कोई भी ऐसा नहीं है कि पहली बार में बुक लिख दी, पहले बहुत सारे लोगों ने बुक रीड की होगी, उनका बहुत डिटेल में अभ्यास किया होगा, तब जाके फिर उन्होंने अपने खुद एक बुक लिखी होगी, राइट। तो ये इस ये सारा जो है उसको बोलते हैं content mastery. Yes, there are many very few people जिन्होंने खुद से कुछ थॉट आया और खुद से पूरी बुक लिखी हो, राइट। तो इस तरह से पूरा आप देखो अलग अलग चीज़ों के बारे में, उसको ऑब्जर्व कीजिए आप। देन फोटोज़, वीडियो रिसोर्सेज, ऐसे ऐसे फोटोज़ कलेक्ट कीजिए, वीडियोस देखिए आप, उसको कलेक्ट कीजिए। पॉडकास्ट भी आते हैं बहुत सारे, वो आप आ, उनको सुनिए। तो इस तरह से आपका जो रिसर्च है ना वो बहुत डीप होना चाहिए कोई भी टॉपिक का प्रेजेंटेशन देने से पहले। मैं भी बहुत बार ऐसा लग रहा है तो काफ़ी खुद का होता है, काफ़ी रिसर्च करके मिलता है। तो जब वो रिसर्च करता हूँ तब हमें काफ़ी बार तो चार से पाँच घंटे भी चले जाते हैं। स्टार्टिंग जब हमने चालू किया था तब पूरा पूरा दिन चला जाता था, ठीक है। तो उतना हमारी मेहनत होती है। बट जैसे जैसे आपकी वो हैबिट होगी, आपके पास बहुत कंटेंट वास्ट हो जाएगा, तब फिर आपके लिए वो बहुत ईजी हो जाएगा किसी को एक्सप्लेन करने के लिए। आफ्टर दैट क्या करना है आपको, ठीक है, ये एक मेथड होती है। तो सबसे पहला काम है हमारा इग्नाइट द क्यूरियोसिटी, यानी कि सामने वाले को वो पता चलना चाहिए कि वो क्यों है यहाँ पे, ठीक है, वो क्यों लर्न कर रहे हैं। जैसे कि आपने मेरे सेशन देखे होगे तो उसमें हमेशा मैं पहले क्वेश्चन पूछता हूँ आपको, ठीक है, फिर धीरे धीरे कोई फ़ोटो अच्छा है या वीडियो है उसके बारे में आपको दिखाता हूँ, देन हम टॉपिक के अंदर जाते हैं। सो बाय दिस वे हम क्या करते हैं, सबसे पहले हमें uh, जो हंगरनेस है वो उसको इग्नाइट करना है। अगर मुझे भूख ही नहीं भूख ही नहीं लगी और चाहे मुझे uh, कोई भी कुछ भी खाना दे तो मेरा वो खाने की इच्छा नहीं होगी। बट अगर मुझे ज़बरदस्त भूख लगी है, फिर चाहे मुझे थोड़ा भी अच्छा खाना मिल जाए तो मैं उसको खा लूँगा। तो यहाँ पे यही काम हमें करना होता है। कोई प्रोडक्ट एक्सप्लेनेशन कर रहा है, कोई कॉलेज में यूनिवर्सिटी में टॉपिक बता रहे हैं, तो सबसे पहले वो क्या करते हैं, कुछ क्वेश्चंस उनके सामने रखते हैं। तो उनको पूछते नहीं, बट एज ए एक क्यूरियोसिटी इग्नाइट करने के लिए वो बस ऐसे ही कुछ क्वेश्चंस को थ्रो करते हैं और प्रॉब्लम स्टेटमेंट बनाते हैं उसका कि do you know about this, do you know about this, do you know about this problem, do you know about that problem, और इस कर कर करके उसको बारे में बताते हैं। फिर प्रॉब्लम स्टेटमेंट बनाते खुद की कि हम यहाँ पे क्या समझाने वाले हैं, हम क्या लेके आए हैं, ठीक है। तो प्रॉब्लम को वहाँ पे दिखाया जाता है, देन वहाँ पे वो सॉल्यूशन स्टेप बाय स्टेप समझ आते हैं कि ये इसका सॉल्यूशन है, ये इसका ये सॉल्यूशन है, इसका वो सॉल्यूशन है। धीरे धीरे वो सॉल्यूशन के ऊपर आते हैं। फिर वहाँ पे वो सॉल्यूशन का कुछ प्रूफ देना पड़ता है आपको कि ये कुछ प्रूफ है जो ये लोगों ने सॉल्यूशन अप्लाई किया है, उनका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। तो इस तरह से कुछ प्रूफ आपको देना पड़ता है, ठीक है। और यहाँ पे प्रूफ किसका देना है, खुद का, ठीक है। ऑलवेज अगर आपका खुद का एक्सपीरियंस है कोई भी चीज़ में तो सबसे बढ़िया है। बट काफ़ी में अगर एक्सपीरियंस नहीं रहता है, यानी कि कुछ ऐसी चीज़ें होती है जिसमें हम एक्सपीरियंस नहीं कर सकते, कोई बात नहीं, आपके कोई इंसिडेंट है या, या तो फिर किसी और ने जो किया है, यानी कि रिसर्च में आपको वो कंटेंट मिला होगा, आप वो शेयर कर दीजिए उनके साथ, तो भी बहुत बढ़िया है। So by this way you can create the content step by step. Then उसके अंदर आपके अगर फ़ोटोज़ है, वैसे आपने कोई प्रोजेक्ट के ड्यूरिंग वो फ़ोटोज़ खींचे हो, कोई केस स्टडी आपने खुद बनाई हो, कोई रिसर्च वर्क करते समय आपको कुछ ऐसे अमेजिंग फ़ोटोज़ ऐसे मिले हो, तो ऐसे पूरा कलेक्शन बनाइए और उसके अंदर आपकी जान डाल दीजिए कि ये चीज़ आप जब समझाते हो तब सबको इतना मज़ा आता है, इतना आपका प्रेजेंटेशन में मज़ा आता है कि टाइम कहाँ चला जाता है पता ही नहीं रहता है। और लास्ट में जब वो 20 मिनट्स 30 मिनट्स के बाद खड़े होते हैं तब आपका जो वैल्यू एडिशन है, ठीक है, या तो एटलीस्ट कुछ नया जानने की जो आ, एक आ, वो होता है कि कुछ नया जान के यहाँ पे गए, कुछ सेटिस्फेक्शन मिलता है यहाँ पे, तो वो एटलीस्ट लेके वो जाएंगे।
ठीक है, तो ये सारा चीज़ें होता है। कुछ काम है, कुछ चैलेंज आप दे सकते हो। अगर कोई प्रोडक्ट है तो आप उसको दो तीन दिन का ट्रायल दे सकते हो। अगर आप कॉलेज में, स्कूल में कुछ प्रेजेंटेशन दे रहे हो तो आप वहाँ पे कुछ टॉपिक के रिलेटेड कुछ चैलेंजेस दे सकते हो। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके थ्रू आपका एक प्रेजेंटेशन है वो एक अच्छे से आप दे सकते हो इस तरह से, और उसके अंदर आप क्वेश्चन आंसर डाल सकते हो। तो अभी क्यूरियोसिटी आप कैसे जनरेट कर सकते हो, तो अब adding some photos, questions, okay, वो पहले से प्रिपेयर करके जाओ। देन इंटरेक्शन, यानी कि उनके साथ आप इंटरेक्शन कीजिए कि उन उनके यहाँ से कौन सा प्रॉब्लम है, वहाँ से जानने की कोशिश कीजिए कि वो किस चीज़ पे टॉपिक के ऊपर वो प्रेजेंटेशन चाहते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कि बहुत सारे यूट्यूबर्स जब इंटरव्यू लेते हैं तो लोगों को पूछते हैं कि आपको कौन से टॉपिक पे आज बात करनी है, या तो वो जब जाते हैं तो कुछ क्वेश्चंस प्रिपेयर करके जाते हैं इंटरव्यूअर, और धीरे धीरे जब बातें ज़्यादा होती हैं और उसमें से वो और क्वेश्चंस करते हैं, तो काफ़ी क्वेश्चंस प्री प्रिपेयर्ड होते हैं, प्री प्लान होते हैं। बाद में कुछ क्वेश्चंस वो ड्यूरिंग द उनकी जो टॉक होती है उसमें से निकल के आता है। सो बाय दिस वे आप दे सकते हो। सेकंड चीज़ है, जब एक वन वे प्रेजेंटेशन है, यानी कि बहुत सारे लोग हैं ऑडिटोरियम में और आप अकेले वो बोलने वाले हैं, उसमें इंटरेक्शन की कोई संभावना नहीं है। ज़रूर नहीं है कि इंटरेक्शन की संभावना नहीं है तो आप क्वेश्चन नहीं डाल सकते हो। Always you can try to ignite the curiosity, just question करो, उसके आंसर एक्सपेक्ट मत करो, बस वो क्वेश्चन छोड़ दो, फिर आपका वो धीरे धीरे चालू करो। तो आपको ये टेड टॉक है, जोश टॉक है, ठीक है, वहाँ पे ये जैसे कि टेड टॉक में बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा कि बहुत अच्छे अच्छे प्रेजेंटेशन देते हैं वो लोग, वहाँ पे जो टॉक देने आते हैं वो, तो वो सारे एक ऐसे भी ऐसे लोग होते हैं जिन्हें जिन्होंने लाइफ में कुछ अचीव किया है, और वो लोग आके जब प्रेजेंटेशन देते हैं तो आपको पता चलता है कि एक मोनोलॉग में कैसे प्रेजेंटेशन दिया जाता है, वो स्लाइड कैसे दिखाते हैं, वो कुछ डेटा आपको दिखाएंगे, कुछ एनालिसिस दिखाएंगे, आपका खुद का उनका खुद का एक रिसर्च वर्क दिखाएंगे। तो इस तरह से उनका पूरा प्रेजेंटेशन होता है और लास्ट में आपको कुछ मैसेज देके जाएंगे। तो दैट्स क्योंकि वो फाइव टू टेन मिनट्स का एक टॉक होता है and that's a best way to learn about presentation techniques. Okay, so TED talk देखिए आप, ऐसे बहुत सारे और भी एपिसोड होते हैं, इंटरव्यूज होते हैं जहाँ पे ये presentation means it does not require always PPT, ठीक है, it is all about just giving the expression of that topic in a such a way कि जो भी लोग हैं वो टॉपिक को अच्छे से समझ पाए। उसमें शायद इमेज की भी ज़रूरत नहीं है, काफ़ी बार वीडियोज़ की भी ज़रूरत नहीं है, बस एक इमोशंस आप ट्रांसफ़र कर रहे हो। आइदर आप वो जो भी प्रॉब्लम है उसको इतना सीरियसली बता रहे हो खुद के अनुभव से कि सामने वाले को वो प्रॉब्लम खुद का लगने लगता है। And that's how they are giving that talk. तो वो भी एक प्रेजेंटेशन का ही पार्ट है कि आप प्रॉब्लम को कैसे प्रेजेंट करते हो, ठीक है। कोई सॉल्यूशन को अच्छे से प्रेजेंट करेगा, जैसे कि ये शार्क टैंक आपने देखा होगा, अमेरिका वाले की है, तो वो ये आप इंडिया में भी अभी चालू किया है, तो ये सारी चीज़ें उससे कनेक्टेड है। वहाँ पे भी उनको फटाफट प्रेजेंटेशन देना होता है अपने कंपनी के बारे में, तो फटाफट वो क्वेश्चन करते हैं कि क्या आपको ये पता है, क्या आपने ये सुना है क्या, फिर धीरे धीरे वो टॉपिक में ले जाते हैं कि ये देखो हमारी ये प्रोडक्ट, ये सॉल्यूशन, ये इस तरह से काम करती है, हमें इतना इन्वेस्टमेंट चाहिए। तो मीन्स ये बेसिकली एक पूरा वो एक कन्विंसिंग के लिए भी आपका प्रेजेंटेशन बहुत अच्छा होना चाहिए। वो जज भी बताएंगे कि हाँ आपकी पिच बहुत अच्छी थी, आपका प्रेजेंटेशन बहुत अच्छा था, लेट्स टॉक अहेड। तो ये सारी चीज़ें आपने देखी होगी, ठीक है। तो by this way you can create good presentation. तो ये बेसिक चीज़ है जो आपको ध्यान रखनी है जब आप अपना प्रेजेंटेशन बनाते हो तब, कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि बहुत सारी थियरी डाल दी आपने, बहुत सारा कंटेंट डाल दिया, एकदम minor minor main main heading होना चाहिए, ठीक है। बाकी सब आपकी प्रिपरेशन होनी चाहिए, आपको वो टॉपिक में, टॉपिक के बारे में डीप में नॉलेज होना चाहिए, यानी कि जिस लेवल को आप समझा रहे हो वो लेवल से थोड़ा थोड़ा और जानना ज़रूरी है। मैं इतना नहीं बोलता हूँ कि आप पूरा उसके अंदर पीएचडी कर लो, वो भी करनी चाहिए, बट एक after certain level, in till that time आप बस एक गो थ्रू कर लीजिए अलग अलग चीज़ों के बारे में और वो कनेक्ट कीजिए। मेनली जब आप समझाते हो पीपीटी कि जैसे कि कोई साइंस का एक्सपेरिमेंट के बारे में समझाता है तो आप रियल लाइफ एग्जांपल दे सकते हो। जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी बात करते तो हम लाइट, फैन, फ्रिज ये सब कैसे चलता है, इसमें क्या होता है, बाय दिस जस्ट एक नॉर्मल एग्जांपल दे रहा हूँ ताकि आप सब लोग समझ पाएँ। So this a basic idea कि हम प्रेजेंटेशन किस तरह से दे सकते हैं। फिर ये टॉपिक है, सब हेडलाइन है, रिसर्च कंटेंट है, वो कहीं पे इकट्ठा कर लिया, ठीक है, हमारा कंटेंट है कहीं पे पीपीटी में पैरेलल बन रहा है, तो जब बनाते हो तब इस तरह से बनाओ, ठीक है, ताकि means you can modify two three points. मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ this is only way, there are many ways, but I use to with this way कि आई रियली लाइक, because भूख लगने के बाद जब लोगों को चीज़ें मिलती है, आंसर मिलता है, तो बहुत मज़ा आता है, and that's the reason. So try to make some PPT based on this model. हम भी ये बनाने, बनाने वाले हैं, तो नेक्स्ट टाइम ये मॉडल को फॉलो करके हम एक पीपीटी बनाएंगे कि एक टॉपिक लेके पूरा, और वो टॉपिक के ऊपर एक प्रेजेंटेशन कैसे बनता है, हम थंबनेल से लेके सब कुछ बनाएंगे कि थंबनेल बनाया, उसके बाद वो पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रेजेंटेशन कैसे डालते हैं, उसके अंदर एनिमेशन कैसे डालते हैं। सो हम फ्रॉम स्केच से लेके uh, सब कुछ उसके अंदर हम करने वाले हैं। सो अभी यहाँ तक रखते हैं और नेक्स्ट टाइम ये जो टॉपिक है उसका लाइव डेमोन्स्ट्रेशन हम नेक्स्ट टाइम देखेंगे, क्योंकि इतने टाइम में अभी वो ख़त्म नहीं होगा, that's why. Alright, so see you on next Tuesday at 7 PM.